जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेन का 3.3 का क्वेश्चन फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए, ये हमारे समीकरण है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें समीकरण एक से, यानी कि ये समीकरण एक, इससे हमें y की वैल्यू निकाल लेनी है, ठीक है। तो देखिए, y को यहीं छोड़ दिया, इस x को हम वहाँ लेके गए तो ये माइनस का हो गया, तो ये हमारी आ गई y की वैल्यू। अब समीकरण एक से हमने y की वैल्यू ली है, इस y की वैल्यू को हम समीकरण दो में रखेंगे, जहाँ पे y है वहाँ हम रखेंगे चौदह माइनस एक्स। ये देखिए, ठीक है, ये हमने समीकरण दो में रख दिया। अब हम इसे सॉल्व करेंगे, x का x माइनस प्लस माइनस चौदह माइनस माइनस प्लस और x और ये फोर, ठीक है। <clears throat> अब दोनों x प्लस के हैं इसलिए टू एक्स, चौदह यहाँ माइनस का है तो यहाँ जाके प्लस का, चौदह और चार अट्ठारह, ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं, इधर आके दो नीचे, दो एकम दो, दो निम अठारह, इस तरह से हमारी x की वैल्यू आई नाइन, ठीक है। समीकरण एक में, अब जो हमारा समीकरण एक है यानी कि ये, ठीक है, समीकरण एक में हम x बराबर नौ रखेंगे। ये देखिए, जहाँ x है वहाँ हमने नौ रख दिया, तो नौ प्लस वाई बराबर फोर्टीन। अब y को यही छोड़ा, नौ इधर चला गया तो माइनस का, चौदह में से नौ गया तो पाँच, तो इस तरह से हमारी x की वैल्यू आ गई नाइन और y की वैल्यू आ गई फाइव। अब हम इसे टेस्टिंग कर लेते हैं। ये देखिए <clears throat> टेस्ट कैसे करेंगे हम, पहले समीकरण में दोनों वैल्यूज़ को रख देंगे, तो नाइन प्लस फाइव फोर्टीन, ठीक है। तो ये देखिए, ये हमारा समीकरण था, इसको हमने सॉल्व किया तो आया चौदह, यानी कि एल एच एस बराबर आर एच एस, ठीक है। दूसरे समीकरण में नाइन माइनस फाइव, तो नौ में से पाँच गया तो चार, इस तरह से दूसरा समीकरण भी हमारा सही प्रूव होता है, एल एच एस बराबर आर एच एस, ठीक है। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए, ये है हमारा दूसरा क्वेश्चन, ये समीकरण एक, ये समीकरण दो, ठीक है। समीकरण एक से, यानी कि इससे हम s की वैल्यू निकाल रहे हैं, तो तीन यहीं रह जाएगा और t को हम उधर लेके आएंगे तो प्लस का हो जाएगा। इस तरह से हमारी s की वैल्यू आई समीकरण दो से। अब इस वैल्यू को हम समीकरण दो में रखेंगे, यानी कि जहाँ s है वहाँ हम ये वैल्यू रखेंगे। देखिए इस तरह से, ये देखिए यहाँ s है तो s की जगह हम क्या लिखेंगे, थ्री प्लस टू, ठीक है।
थ्री प्लस टी। हम्म तो ये देखिए हमने रख दिया ये। अब ये देखिए ये कैसे सॉल्व हुआ। इसको हमने इससे तिरछी गुणा की, दो एकम दो टी, दो तिया छः, फिर इसको किया तीन एकम तीन टी। अब तीन दूनी छः और छः छिक छत्तीस, इस तरह से होता है, तीन दूनी छः और छः छः छत्तीस। अब देखिए क्या करना है हमें, अब हमें क्या करना है, देखिए दो टी और तीन टी पाँच टी, इस छः को हम वहाँ ले जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा, छत्तीस में से छः गया तो तीस और ये पाँच टी। अब ये दोनों यहाँ गुणा हो रहे हैं, इधर आके भाग हो जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच छः तीस। तो इस तरह से हमारी टी की वैल्यू आ गई सिक्स। अब टी की वैल्यू सिक्स को हम समीकरण एक में रखेंगे, तो समीकरण एक क्या है हमारा, ये है एस माइनस टी बराबर तीन। देखिए एस माइनस टी, तो जहाँ टी है वहाँ क्या रख देंगे सिक्स, तो छः वहाँ चला जाएगा, छः और तीन नौ, तो एस बराबर नौ। इस तरह से हमारी दोनों वैल्यूज़ आ गई, एस बराबर नौ और टी बराबर सिक्स। अब हम इसे टेस्ट कर लेते हैं। ये देखिए दोनों समीकरण में हम वन बाय वन एस की और टी की वैल्यू रख देंगे। ये देखिए ये पहला समीकरण है नाइन माइनस सिक्स बराबर तीन, तो ये देखिए तीन आ गया। इसका मतलब एल एच एस बराबर आर एच एस। यहाँ देखिए एस बटे तीन टी बटे दो, तो ये तीन तिया नौ, तीन एकम तीन, दो एकम दो, दो तिया छः, हमारे पास क्या बचा थ्री प्लस थ्री, ठीक है, थ्री प्लस थ्री बचा तो तीन और तीन छः, तो ये देखिए आ गया छः। इसका मतलब एल एच एस बराबर आर एच एस, ठीक है। चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए ये हमारा तीसरा क्वेश्चन है, समीकरण एक समीकरण दो। समीकरण एक से हम y की वैल्यू निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, देखिए y माइनस का है ना, तो इसको उधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा प्लस का, और इस तीन को इधर लेके आएंगे तो ये हो जाएगा माइनस का। इस तरह से हमारी y की वैल्यू आ गई तीन एक्स माइनस तीन। हमें y को ना हमेशा प्लस का रखना है, इसको हम माइनस का नहीं रख सकते, ठीक है। अब इस वैल्यू को हम समीकरण दो में रखेंगे, तो ये है हमारा समीकरण दो। तो जहाँ y है वहाँ हम तीन एक्स माइनस तीन को रख देंगे। ये देखिए, ये देखिए रख दिया, ठीक है। अब इसे सॉल्व कैसे करना है, नाइन एक्स तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, नौ का नौ, प्लस का नाइन एक्स और माइनस का कैंसिल, नौ बराबर नौ। तो जब इसकी वैल्यू बराबर आए तो उसके हमारे जो आंसर हैं वो आएंगे अनंत। इस तरह से यहाँ ये क्वेश्चन हमारा ख़त्म होता है। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।